हेलो, नमस्कार सभी साथियों को। दोस्तों, भारत के इतिहास में सबसे बड़ी जो दुर्घटना कल घटी है, हमारे देश के जांबाज CDS GenBipinRawat नहीं रहे। देशभक्त के साथ साथ एक बहादुर लड़ाके थे वो, उनके चर्चे भी आपने सुन रखे हैं। इसी के साथ साथ लोग कल से ही भावभीनी श्रद्धांजलि दे रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ एक अलग घटना और देखने को मिल रही है। वो है ये जो हादसा है उसको लेकर जो अलग विचारधारा के लोग हैं वो कहीं ना कहीं पोस्ट क्रिएट कर रहे हैं और जो हंसने की इमोजी है वो कहीं ना कहीं देखने को मिल रही है। इससे एक बात क्लियर हो जाती है कि ये जो हादसा है, ये जो दुर्घटना है, उनके लिए खुशी का मौका है, लेकिन उनको ये भूलना नहीं चाहिए कि हमारे देश के जो सैनिक हैं उनकी बदौलत ही हम आज महफूज हैं। और ये जो अलग विचारधारा के लोग हैं इस तरह का जश्न मना रहे हैं, पोस्ट क्रिएट कर रहे हैं, टैग लगा रहे, हैशटैग चला रहे हैं, उनको एक बात और समझ लेनी चाहिए कि ये भी किसी न किसी सेक्शन के तहत आप पर कार्रवाई ज़रूर होगी। साइबर क्राइम आप पर नज़र रखे हुए हैं और इस देश में देशभक्तों की कमी नहीं है। कहीं ना कहीं आप ज़रूर कानून की नज़र में हैं। आप पर जो भी कार्रवाई होगी वो ज़रूर होगी, देर से हो लेकिन ज-, कार्रवाई ज़रूर होगी, क्योंकि हमारे देश में रहकर हमारे देश का इस हादसे पर जश्न मनाना कहीं ना कहीं दुखद है। इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है? वे जो अभी जश्न मनाने वाले लोग हैं उनके बारे में आप क्या कहेंगे? क्या शब्द हैं उनके लिए आपके? ज़रूर प्रतिक्रिया दें। और इस हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद हुए सभी आत्माओं को ईश्वर शांति दे। धन्यवाद।